I hope आप लोग को टोटली समझ में आ चुका होगा। जो देखिए एक बार मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ, जो देखिए sudo apt install winbind W I N B I N D, जो देखिए ये है टोटली कमांड। देन उसके बाद आप एंटर बटन को प्रेस, प्ले ऑन लिनक्स, जो देखिए P L A Y playonlinux, जो देखिए ये है टोटली कमांड। जो देखिए एक बार मैं फिर से रिपीट कर रहा हूं, जो देखिए कमांड है sudo apt install playonlinux, then उसके बाद आप एंटर बटन को प्रेस। फाइनली यहाँ पर आप देख पा रहे हैं जो देखिए लोडिंग टोटली कंप्लीट हो चुका है। देन उसके बाद यहाँ पर आप देख पा रहे हैं सर्च का ऑप्शन है, जस्ट यहाँ पर आप ऑफिस टाइप करिए, यहाँ पर O double F I C E, just यहाँ पर आप ऑफिस टाइप करिए। ऑफिस टाइप करने के बाद यहाँ पर ऑफिस का ऑल इंफॉर्मेशन आ जाएगा। जो देखिए यहाँ पर आप 2000 को इंस्टॉलेशन कर सकते हैं, 3 एंड कस्टमाइज का ऑप्शन है। अगर आप कस्टमाइजेशन करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, ये टोटल आपके ऊपर डिपेंडिंग होगा। अगर आप कस्टमाइजेशन नहीं करना चाहते हैं तो वर्ड, एक्सेल, पावर पॉइंट एंड यहाँ पर आउटलुक आपके सामने आ जाएगा। अगर आप कस्टमाइजेशन करना चाहते हैं तो बहुत सारा ऑप्शन है। तो फिलहाल मैं यहाँ पर कस्टमाइजेशन नहीं कर रहा हूँ, जो भी है तो मैं इसको रखता हूँ, जस्ट मैं इंस्टॉल बटन में क्लिक कर रहा हूँ। सक्सेसफुली यहाँ पर वर्ड, एक्सेल, पावर पॉइंट सब कुछ ओपन हो चुका है। जो देखिए कोई भी एरर नहीं आया है। अगर यहाँ पर एरर आ रही है तो मान के चलिए यहाँ पर एक प्रॉब्लम हो चुका है। जो देखिए क्या प्रॉब्लम हुआ है तो मैं थोड़ी देर के बाद मैं आप लोग के लिए शेयर कर रहा हूँ। जो देखिए यहाँ पर मैंने पावर पॉइंट को ओपन किया है, जो देखिए सक्सेसफुली सब कुछ टैब यहाँ पर वर्क करी है। जो देखिए कुछ welcome back friends, तो मैं बहुत दिन के बाद आप लोग के लिए फिर से ubuntu का ट्यूटोरियल लेकर आ चुका हूँ। सो आज का टॉपिक बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है, सो प्लीज इस वीडियो को जरूर एंड तक देखिए। अगर आप एंड तक नहीं देखेंगे तो प्रॉब्लम आ सकती है। सो आज का जो हम लोग टॉपिक देखेंगे ubuntu system में हम लोग कैसे Microsoft Office को इंस्टॉलेशन करते हैं, तो मैं आज आप लोग के लिए डिटेल्स में शेयर करूंगी। तो चलिए हम लोग देखते हैं कैसे Microsoft Office को इंस्टॉलेशन करते हैं ubuntu system में। तो पहले मैं आप लोग के लिए वर्जन चेक करके दिखाई देता हूं मैं अभी कौन सा वर्जन यूज कर रहा हूं। जो देखिए ubuntu का, जो देखिए कुछ दिन पहले मैंने आप लोग के लिए एक ट्यूटोरियल दिए थे, जो देखिए Microsoft Office 2024 रिलीज हो चुका है। अगर आप विंडोज 10 नहीं तो विंडोज 11 में इंस्टॉलेशन करना चाहते हैं तो कैसे करेंगे, तो आप डायरेक्टली चैनल में जाके देख सकते हैं। तो देखिए ये है टोटली कॉमन। देन उसके बाद आप एंटर बटन को प्रेस करेंगे तो यहाँ पर मैं यूज कर रहा हूँ ubuntu का 22.04 LTS version. तो चलिए हम लोग कैसे इंस्टॉलेशन करते हैं देखते हैं step by step Microsoft Office को।
इससे पहले अगर आप लोग ने अभी तक भी networking guruji चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो पहले चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए एंड बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिए। तो इससे क्या होगा, मैं जब भी नए वीडियो दूंगी तो पहले आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। आप लोग वीडियो देख के चले जाते हैं, सब्सक्राइब नहीं करते। इस वीडियो के नीचे सब्सक्राइब का बटन है, आप जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए। सब्सक्राइब करने के लिए आपको कोई भी पैसा वगैरह नहीं लगेगा, ये बिल्कुल फ्री है। यहाँ पर आपको बेसिक टू एडवांस लेवल की networking tutorial and interview and question answer भी मिल जाएगा। एंड आप लोग लाइक शेयर कमेंट कुछ नहीं करते तो देखिए एक लाइक से बहुत सारा मोटिवेशन मिलती है। सो प्लीज इस वीडियो को देखने के बाद लाइक शेयर एंड कमेंट करना ना भूलिए। देन उसके बाद हम लोग मूव करते हैं कैसे Microsoft Office को इंस्टॉलेशन करेंगे ubuntu system में। तो देखिए फर्स्ट आपके सिस्टम में internet connectivity होना चाहिए। देन उसके बाद आपके पास कोई भी Microsoft Office का setup होना चाहिए। तो फिलहाल मैं यहाँ पर Microsoft Office 2010 को मैं इंस्टॉलेशन करूंगी। अगर आप 2013 को इंस्टॉलेशन करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। लास्ट यहाँ पर 2016 तक इंस्टॉलेशन कर पाएंगे, इससे ऊपर में आप नहीं जा सकते। मान के चलिए अगर आप सोच रहे होंगे जो 2021 को इंस्टॉलेशन करूंगी, ये पॉसिबल नहीं होगा। तो मैं पहले आप लोग के लिए क्लियर कर देता हूँ। देन उसके बाद हम लोग इंस्टॉलेशन प्रोसेस स्टार्ट करते हैं। तो चलिए देखते हैं स्टेप बाय स्टेप। तो देखिए फर्स्ट जो कमांड यहाँ पर हम लोग अप्लाई करेंगे, जो देखिए sudo apt space update, जो देखिए ये है टोटली कमांड। देन उसके बाद आप एंटर बटन को प्रेस करेंगे तो आपके सिस्टम का जो भी पासवर्ड है यहाँ पर आप प्रोवाइड कर दीजिए। चलिए मैं यहाँ पर प्रोवाइड कर देता हूँ। देन उसके बाद यहाँ पर आप देख पा रहे हैं जो देखिए apt update होना स्टार्ट हो चुका है। ये डिपेंडिंग करती है आपके इंटरनेट के स्पीड के ऊपर। अगर आपके इंटरनेट का स्पीड बहुत ही फास्ट है तो ज़्यादा टाइमिंग नहीं लेगा, अगर स्लो है तो थोड़ा सा टाइमिंग लग सकती है। यहाँ पर आपको वेट करना पड़ेगा। जो भी मेथड मैंने शेयर कर रहा हूँ सेम टू सेम मेथड को अगर आप फॉलो करेंगे तो आप इजीली Microsoft Office को ubuntu system में इंस्टॉलेशन कर पाएंगे। जो देखिए यहाँ पर सक्सेसफुली हो चुका है, कोई भी एरर नहीं आया है। देन उसके बाद मैं टर्मिनल को एक बार क्लियर कर ले रहा हूँ। देन उसके बाद सेकंड कमांड क्या है, चलिए हम लोग देखते हैं। जो देखिए सेकंड कमांड है sudo apt upgrade, जो देखिए ये है टोटली कमांड। देन उसके बाद आप एंटर बटन को प्रेस करेंगे तो यहाँ पर आप देख पाएंगे जो देखिए लास्ट में एक मैसेज आ चुका है, जो देखिए do you want to continue yes और नो। तो यहाँ पर आपको कीबोर्ड से वाई बटन को प्रेस करना पड़ेगा। देन उसके बाद आप एंटर बटन को प्रेस करेंगे तो यहाँ पर अपडेटिंग होना स्टार्ट हो जाएगा। तो यहाँ पर भी आपको थोड़ा सा टाइमिंग लग सकती है, तो यहाँ पर आपको वेट करना पड़ेगा। आई थिंक आप लोग जानते ही होंगे जो networking guruji नाम से एक फेसबुक का पेज है एंड ट्विटर का भी पेज है। अगर आपने फॉलो नहीं किया होगा तो आप जरूर फॉलो कर लीजिए। तो वहां पर भी मैं बहुत सारा इंफॉर्मेशन एंड वीडियोस शेयर करता हूं। तो मैं इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे दूंगी, आप जरूर फॉलो कर लीजिए। सो प्लीज इस वीडियो को जरूर एंड तक देखिए। अगर आप बीच में छोड़ देंगे तो जाके आपको प्रॉब्लम आ सकती है।
एंड इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। अगर आप लोग का कोई भी फेसबुक नहीं तो व्हाट्सएप में ग्रुप है तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। एंड इस वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलिए। सब्सक्राइब करने के बाद आप जरूर बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। इससे क्या होगा, मैं जब भी नया वीडियो दूंगी तो पहले आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। जो देखिए यहाँ पर apt update हो रही है तो यहाँ पर आपको थोड़ा सा टाइमिंग लग सकती है, तो तब तक मैं काम करता हूँ इस ट्यूटोरियल को थोड़ा सा पॉज कर लेता हूँ। ये ट्यूटोरियल कंप्लीट हो जाने के बाद बाकी सारा जो भी प्रोसेस है उस प्रोसेस को हम लोग स्टेप बाय स्टेप कंटिन्यू करेंगे। यहाँ पर आप देख पा रहे हैं जो देखिए सूडो apt upgrade यहाँ पर सक्सेसफुली हो चुका है, कोई भी एरर नहीं आया है। देन उसके बाद मैं टर्मिनल को एक बार क्लियर कर लेता हूँ। देन उसके बाद यहाँ पर आपको नेक्स्ट कमांड जो हम लोग इंस्टॉलेशन करेंगे, जो देखिए sudo apt install winbind, जो देखिए ये है टोटली कॉमन। जो देखिए आई होप आप लोग को टोटली समझ में आ चुका होगा। जो देखिए एक बार मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ, जो देखिए sudo apt install winbind W I N B I N D, जो देखिए ये है टोटली कॉमन। देन उसके बाद आप एंटर बटन को प्रेस कर दीजिए। देन उसके बाद यहाँ पर लास्ट में एक मैसेज आ जाएगा जो देखिए do you want to continue yes and no, तो यहाँ पर आपको वाई बटन को प्रेस करना पड़ेगा। देन उसके बाद आप एंटर बटन को प्रेस कर दीजिए। एंटर बटन को प्रेस करने के बाद इसका जो भी पैकेजेस है ऑटोमेटिकली डाउनलोडिंग होगा एंड ऑटोमेटिकली इंस्टॉलेशन हो जाएगा। जस्ट यहाँ पर आपको वेट करना पड़ेगा एंड आपके सिस्टम में internet connectivity होना चाहिए। तो मैं पहले आप लोग के लिए क्लियर कर देता हूँ, अगर आपके पास मोबाइल internet connectivity नहीं होगा तो ये पॉसिबल नहीं होगा। जो देखिए यहाँ पर ऑलमोस्ट यहाँ पर इंस्टॉलेशन हो चुका है, जो देखिए कोई भी एरर नहीं आया है। देन उसके बाद मैं टर्मिनल को एक बार क्लियर कर लेता हूँ। देन उसके बाद नेक्स्ट कमांड क्या है, तो चलिए इस बार हम लोग देखते हैं। जो देखिए नेक्स्ट कमांड है sudo apt install play on Linux. जो देखिए P L A Y play on Linux, जो देखिए ये है टोटली कॉमन। जो देखिए एक बार मैं फिर से रिपीट कर रहा हूं, जो देखिए कमांड है sudo apt install play on Linux. Then उसके बाद आप एंटर बटन को प्रेस कर दीजिए। एंटर बटन को प्रेस करने के बाद इसका जो भी पैकेजेस है आपको जो देखिए यहाँ पर शो करिए एंड लास्ट में एक मैसेज शो करिए do you want to continue yes and no, तो यहाँ पर आपको वाई बटन को प्रेस करना पड़ेगा। देन उसके बाद एंटर बटन को प्रेस कर दीजिए। एंटर बटन को प्रेस करने के बाद इसका जो भी पैकेजेस है यहाँ पर डाउनलोडिंग होना स्टार्ट हो जाएगा। यहाँ पर आपको थोड़ा सा टाइमिंग लग सकती है, डिपेंडिंग करती है आपके इंटरनेट के स्पीड के ऊपर। अगर आपके इंटरनेट का स्पीड बहुत ही फास्ट है तो ज़्यादा टाइमिंग नहीं लेगा, अगर स्लो है तो थोड़ा सा टाइमिंग लग सकती है, मिनिमम फाइव टू सिक्स मिनट। तो तब तक मैं काम करता हूँ, इस ट्यूटोरियल को थोड़ा सा पॉज कर लेता हूँ। ये ट्यूटोरियल कंप्लीट हो जाने के बाद बाकी सारा जो भी प्रोसेस है उस प्रोसेस का हम लोग स्टेप बाय स्टेप कंटिन्यू करेंगे। फाइनली यहाँ पर आप देख पा रहे हैं जो देखिए प्ले ऑन लिनक्स यहाँ पर सक्सेसफुली यहाँ पर इंस्टॉलेशन हो चुका है, कोई भी एरर नहीं आया है। देन उसके बाद मैं टर्मिनल को मिनिमाइज कर लेता हूँ। देन उसके बाद यहाँ पर हम लोग शो एप्लीकेशन में जाता हूँ। शो एप्लीकेशन में जाने के बाद यहाँ पर आप देख पा रहे हैं जो देखिए playonlinux, जो देखिए इस playonlinux के थ्रू ही हम लोग Microsoft Office को इंस्टॉलेशन करेंगे। जो देखिए Microsoft Office तो ओनली विंडोज के लिए ही क्रिएट हुआ है, जो देखिए लिनक्स के लिए तो क्रिएट नहीं हुआ है। जो देखिए इसके लिए हम लोग इसको हम लोग इंस्टॉलेशन करेंगे playonlinux। playonlinux के थ्रू हम लोग Microsoft Office को इंस्टॉलेशन करेंगे। आई होप आप लोग को टोटली समझ में आ चुका होगा। देन उसके बाद हम लोग मूव करते हैं कैसे इंस्टॉलेशन करेंगे। तो इसके लिए हम लोग फर्स्ट playonlinux को ऑन करते हैं। जो देखिए यहाँ पर फर्स्ट टाइम यहाँ पर लोडिंग हो रही है, तो देखिए यहाँ पर आपको थोड़ा सा टाइमिंग लग सकती है। जो देखिए सक्सेसफुली यहाँ पर ओपन हो चुका है, कोई भी एरर नहीं आया है। देन उसके बाद यहाँ पर आप देख पा रहे हैं जो देखिए run, close, install, remove, config का ऑप्शन है। तो यहाँ पर आपको इंस्टॉल बटन में क्लिक करना पड़ेगा। इंस्टॉल बटन में क्लिक करने के बाद यहाँ पर लोडिंग होना स्टार्ट हो चुका है। जो देखिए ये जीरो से लेके हंड्रेड परसेंट तक टोटली कंप्लीट होगा एंड आपके सिस्टम में प्रॉपरली internet connectivity होना चाहिए। अगर आपके पास प्रॉपरली internet connectivity नहीं होगा तो आपके सामने एरर आ जाएगा। जो देखिए यहाँ पर ये टोटली लोडिंग होने के बाद यहाँ पर आपके सामने सर्च का ऑप्शन आ जाएगा। सर्च का ऑप्शन में आने के बाद आप क्या ऑफिस पैक इंस्टॉलेशन करना चाहते हैं, 2017 नहीं तो 13 नहीं तो 10 नहीं तो अदर जो भी है आप यहाँ से देख पाएंगे डिटेल्स में। सो आई होप आप लोग को समझ में आ चुका होगा। स्टेप बाय स्टेप आपको फॉलो करना पड़ेगा। अगर आप बीच में कोई भी मिस्टेक कर देंगे तो बाद में जाके आपको एरर आ जाएगा। तो मैं पहले ही आप लोग के लिए क्लियर कर देता हूँ। तो देखिए यहाँ पर आपको थोड़ा सा टाइमिंग लग सकती है, तो तब तक मैं काम करता हूँ, इस ट्यूटोरियल को थोड़ा सा पॉज कर लेता हूँ। ये टोटल कंप्लीट हो जाने के बाद बाकी सारा प्रोसेस को हम लोग स्टेप बाय स्टेप कंटिन्यू करेंगे। फाइनली यहाँ पर आप देख पा रहे हैं जो देखिए लोडिंग टोटली कंप्लीट हो चुका है। देन उसके बाद यहाँ पर आप देख पा रहे हैं सर्च का ऑप्शन है। जस्ट यहाँ पर आप ऑफिस टाइप करिए, यहाँ पर O double F I C E, just यहाँ पर आप ऑफिस टाइप करिए। ऑफिस टाइप करने के बाद यहाँ पर ऑफिस का ऑल इंफॉर्मेशन आ जाएगा। जो देखिए यहाँ पर आप 2000 को इंस्टॉलेशन कर सकते हैं, 3, 7, 10, 13 एंड 16। जो देखिए जस्ट यहाँ पर ये सभी ऑफिस का पैक आप इंस्टॉलेशन कर पाएंगे। अगर आप सोच रहे होंगे जो देखिए ऑफिस 2019 नहीं तो ऑफिस 2021 नहीं तो ऑफिस 2024 अगर आप इंस्टॉलेशन करना चाहते हैं तो ये पॉसिबल नहीं होगा। तो मैं पहले ही आप लोग के लिए क्लियर कर देता हूँ, जो भी यहाँ पर भी है सेम टू सेम यहाँ पर भी आपको Office इंस्टॉलेशन करना पड़ेगा। तो फिलहाल मेरे पास जो setup है, जो देखिए Office 2010 का setup है। तो देखिए जस्ट यहाँ पर आप Office Microsoft Office 2010 को सिलेक्ट करिए। यहाँ पर अगर आपके पास 13 है तो 13 को सिलेक्ट करिए, अगर आपके पास 16 है तो 16 को सिलेक्ट करिए। तो फिलहाल मेरे पास तो Office 2010 का है तो मैं इसको सिलेक्ट करता हूं। Then उसके बाद मैं नेक्स्ट बटन में क्लिक करता हूं। नेक्स्ट बटन में क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपके सामने जो देखिए एक न्यू विंडो ओपन हो चुका है। जस्ट यहाँ पर आप नेक्स्ट बटन में क्लिक करिए। Then उसके बाद फिर से आप नेक्स्ट बटन में क्लिक करिए। नेक्स्ट बटन में क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको थोड़ा सा टाइमिंग लग सकती है, तो यहाँ पर आपको वेट करना पड़ेगा। Then उसके बाद यहाँ पर आप देख पा रहे हैं जो देखिए और भी एक न्यू विंडो ओपन हो चुका है। जस्ट यहाँ पर आप नेक्स्ट बटन में क्लिक करिए। नेक्स्ट बटन में क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको उसका जो setup फाइल है, आपने setup फाइल कहाँ पर रखा हुआ है, जो देखिए डेस्कटॉप में है, डाउनलोड्स में है, नहीं डॉक्यूमेंट्स में है, नहीं तो पिक्चर में है, जिस लोकेशन में है आपको उस लोकेशन को सिलेक्ट करना पड़ेगा। जो देखिए यहाँ पर दोनों ऑप्शन है, जो देखिए use a setup file from my computer and second option है यूज डीवीडी रोम। तो फिलहाल मेरे पास मेरे system में ही है setup, तो इसके लिए फर्स्ट ऑप्शन को मैं चूज कर रहा हूं। Then उसके बाद नेक्स्ट बटन में क्लिक करिए। नेक्स्ट बटन में क्लिक करने के बाद ब्राउज का ऑप्शन है, तो ब्राउज बटन में क्लिक करिए। ब्राउज बटन में क्लिक करने के बाद मेरे Office का जो setup है मेरे डाउनलोड्स फोल्डर के अंदर रखा हुआ है। जस्ट ये है setup, तो यहां से आपको setup exe को सिलेक्ट करना पड़ेगा। Then उसके बाद आप ओपन बटन में क्लिक कर दीजिए। ओपन बटन में क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप देख पा रहे हैं जो देखिए setup डॉट ई एक्स ई यहाँ पर सेट हो चुका है। Then उसके बाद आप नेक्स्ट बटन में क्लिक करिए। नेक्स्ट बटन में क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप देख पा रहे हैं जो देखिए please wait while virtual create, जो देखिए एक वर्चुअल क्रिएट होगा। एंड इसके साथ यहाँ पर वाइन जो हम लोग ने जो winbind जो हम लोग ने इंस्टॉलेशन किए थे उसका और भी एक फाइल डाउनलोड हो रही है। जो देखिए इसके लिए आपके system में internet connectivity होना चाहिए, तो मैं पहले आप लोग के लिए क्लियर कर चुका हूं। जो देखिए यहाँ पर वर्चुअल ड्राइव क्रिएट हो रही है, जो देखिए यहाँ पर आपके सामने वाइन भी ओपन हो रही है, तो यहाँ पर आपको थोड़ा सा टाइमिंग लग सकती है। Then उसके बाद यहाँ पर आपके सामने जो देखिए एक न्यू विंडो ओपन हो चुका है, जो देखिए वाइन मोमो इंस्टॉलर, तो आपको इंस्टॉल करना पड़ेगा। अगर आप इंस्टॉलेशन नहीं करेंगे तो आपके सामने एरर आ जाएगा। तो यहाँ पर इंस्टॉल का ऑप्शन है, जस्ट ये मैं इंस्टॉल बटन में क्लिक करता हूँ। इंस्टॉल बटन में क्लिक करने के बाद वाइन मोमो इंस्टॉलर का जो भी setup है ऑटोमेटिकली डाउनलोड होगा एंड ऑटोमेटिकली इंस्टॉलेशन हो जाएगा। जस्ट यहाँ पर आपको वेट करना पड़ेगा। जो भी मेथड मैं यहाँ पर शेयर कर रहा हूँ सेम टू सेम मेथड को आपको फॉलो करना पड़ेगा। Then उसके बाद आपके सामने और भी एक न्यू विंडो ओपन हो चुका है, जो देखिए विन जी ई ओ सी को इंस्टॉलर, जस्ट इसको आपको इंस्टॉल करना पड़ेगा। ये भी ऑटोमेटिकली डाउनलोडिंग होगा एंड इंस्टॉलेशन होगा। यहाँ पर आपको दो तीन बार बहुत सारा setup file automatically आएगा। देन उसके बाद उसको स्टेप बाय स्टेप डाउनलोड करना पड़ेगा। देन उसके बाद यहाँ पर आप देख पा रहे हैं जो देखिए please wait while Microsoft Office 2010 is install. जो देखिए आपके सामने जो देखिए Microsoft Office का एक विंडो ओपन हो चुका है। जस्ट यहाँ पर आपको वेट बटन में क्लिक करिए। देन उसके बाद यहाँ पर आपके सामने जो देखिए लाइसेंस एग्रीमेंट है, जस्ट यहाँ पर आपको I accept the terms and licence में क्लिक करिए। देन उसके बाद आप कंटिन्यू बटन में क्लिक करिए। कंटिन्यू बटन में क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको Install नाउ एंड कस्टमाइज का ऑप्शन है। अगर आप कस्टमाइजेशन करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, ये टोटल आपके ऊपर डिपेंडिंग होगा। अगर आप कस्टमाइजेशन नहीं करना चाहते हैं तो वर्ड, एक्सेल, पावर पॉइंट एंड यहाँ पर आउटलुक आपके सामने आ जाएगा। अगर आप कस्टमाइजेशन करना चाहते हैं तो बहुत सारा ऑप्शन है। तो फिलहाल मैं यहाँ पर कस्टमाइजेशन नहीं कर रहा हूँ, जो भी है तो मैं इसको रखता हूँ। जस्ट मैं Install बटन में क्लिक कर रहा हूँ। Install बटन में क्लिक करने के बाद यहाँ पर इंस्टॉलेशन होना स्टार्ट हो चुका है। जो देखिए इंस्टॉलेशन होने में फाइव टू सिक्स मिनट टाइमिंग लग सकती है, तो यहाँ पर आपको वेट करना पड़ेगा। जो भी मेथड मैंने शेयर किया है सेम टू सेम मेथड को अगर आप फॉलो करेंगे तो आप इजीली माइक्रोसॉफ्ट वर्ड को ubuntu system में इंस्टॉलेशन कर पाएंगे। तो इसके लिए आपके पास Microsoft Office का setup होना चाहिए। अगर आप थोड़ा सा नेट में सर्च करेंगे तो आपको इजीली Microsoft Office का setup फाइल आपको मिल जाएगा। तो एक बार मैं फिर से रिपीट कर रहा हूं, जो देखिए यहाँ पर Microsoft Office 2016 को इंस्टॉलेशन कर पाएंगे, 13 को इंस्टॉलेशन कर पाएंगे, और 2010 को इंस्टॉलेशन कर पाएंगे, 2007 को इंस्टॉलेशन कर पाएंगे, 2003 एंड 2000। तो ये सब भी आप इंस्टॉलेशन कर पाएंगे। इसके छोड़ के अदर्स जो Office इंस्टॉलेशन नहीं कर पाएंगे जो न्यू वर्जन लॉन्च हुई है। तो देखिए यहाँ पर थोड़ा सा टाइमिंग लग सकती है, तो तब तक मैं काम करता हूँ, इस ट्यूटोरियल को थोड़ा सा पॉज कर लेता हूँ। ये टोटल कंप्लीट हो जाने के बाद बाकी सारा जो भी प्रोसेस है उस प्रोसेस को हम लोग स्टेप बाय स्टेप कंटिन्यू करेंगे। फाइनली यहाँ पर आप देख पा रहे हैं जो देखिए यहाँ पर Microsoft Office प्रोफेशनल प्लस 2010 यहाँ पर सक्सेसफुली इंस्टॉलेशन हो चुका है, कोई भी एरर नहीं आया है। देन उसके बाद आप क्लोज बटन में क्लिक कर दीजिए। क्लोज बटन में क्लिक करने के बाद यहाँ पर playonlinux विजार्ड में यहाँ पर लोडिंग होना स्टार्ट हो चुका है। तो देखिए यहाँ पर आपको थोड़ा सा टाइमिंग लग सकती है, यहाँ पर और भी 2-3 फाइल यहाँ पर ऑटोमेटिकली डाउनलोडिंग होगा, तो इसके लिए यहाँ पर आपको वेट करना पड़ेगा। आप गलती से इसको क्लोज मत कर दीजिए, अगर आप क्लोज कर देंगे तो एरर आ जाएगा। तो देखिए मैंने बोला था जो देखिए 2-3 फाइल ऑटोमेटिकली डाउनलोडिंग होगा। जो देखिए इसके साथ यहाँ पर फॉन्ट को भी इंस्टॉलेशन करना पड़ेगा। जो देखिए Microsoft fonts are not install, I you I will install them for you.
जस्ट यहाँ पर आपको नेक्स्ट बटन में क्लिक करना पड़ेगा। नेक्स्ट बटन में क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको आई एग्री में क्लिक करना पड़ेगा। देन उसके बाद नेक्स्ट बटन में क्लिक कर दीजिए। देन उसके बाद यहाँ पर कुछ फॉन्ट ऑटोमेटिकली डाउनलोडिंग होगा नेट से, तो इसके लिए यहाँ पर आपको थोड़ा सा टाइमिंग लग सकती है। देन उसके बाद यहाँ पर आपके सामने जो देखिए क्रैश रिपोर्ट आ रही है, जस्ट इसको आप डोंट सेंड में क्लिक कर दीजिए, बेस्ट ऑप्शन होगा। तो देखिए ऑटोमेटिकली यहाँ पर फॉन्ट डाउनलोडिंग हो रही है, तो यहाँ पर भी थोड़ा सा टाइमिंग लग सकती है, तो यहाँ पर आपको वेट करना पड़ेगा। तो फाइनली यहाँ पर आप देख पा रहे हैं फॉन्ट यहाँ पर डाउनलोडिंग हो चुका है एंड ऑटोमेटिकली इंस्टॉलेशन भी हो चुका है। देन उसके बाद यहाँ पर आप देख पा रहे हैं जो देखिए dot net framework 2.0 automatically setup यहाँ पर डाउनलोडिंग होगा एंड ऑटोमेटिकली इंस्टॉलेशन होना स्टार्ट हो चुका है। तो यहाँ पर आपको थोड़ा सा और भी वेट करना पड़ेगा। देन उसके बाद यहाँ पर आप देख पा रहे हैं जो देखिए एक एरर आ रही है, जो देखिए फाइल मिसमैच, जो देखिए do you want to retry, जो देखिए इसके लिए आपको फिर से येस बटन में क्लिक करना पड़ेगा। येस बटन में क्लिक करने के बाद यहाँ पर कुछ फाइल ऑटोमेटिकली डाउनलोडिंग होगा। अगर यहाँ पर फिर से येस बटन में क्लिक करिए, अगर इनकेस नहीं होती है तो आप नो बटन में क्लिक करिए। नो बटन में क्लिक करने के बाद यहाँ पर जो एरर आ रही है इस एरर को छोड़ दीजिए, कुछ भी प्रॉब्लम नहीं होगा। जस्ट आप नेक्स्ट बटन में क्लिक कर दीजिए। नेक्स्ट बटन में क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा। देन उसके बाद यहाँ पर आप देख पा रहे हैं जो देखिए if your program is running just ignore this message. Then उसके बाद फिर से आप नेक्स्ट बटन में क्लिक करिए। नेक्स्ट बटन में क्लिक करने के बाद यहाँ पर फिर से लोडिंग होना स्टार्ट हो जाएगा। देन उसके बाद यहाँ पर एक फाइल डाउनलोडिंग होना स्टार्ट हो चुका है, जो देखिए यहाँ पर आप देख पा रहे हैं। तो मैं पहले आप लोग के लिए बोल चुका हूँ, जो देखिए जब भी आप ubuntu system में Microsoft Office को इंस्टॉलेशन करेंगे तो यहाँ पर आपको थोड़ा सा टाइमिंग यहाँ पर प्रोवाइड करना पड़ेगा एंड आपके सिस्टम में internet connectivity होना चाहिए। अगर आपके पास प्रॉपरली internet connectivity नहीं होगा तो ये पॉसिबल नहीं होगा। तो देखिए यहाँ पर हम लोग ने Microsoft Office को इंस्टॉलेशन किया है, जो देखिए किसके थ्रू, playonlinux के थ्रू। तो इसके लिए आपको playonlinux को इंस्टॉलेशन करना पड़ेगा, इसके बगैर आप इंस्टॉलेशन नहीं कर पाएंगे Microsoft Office को। अगर आप सोच रहे होंगे जो अदर्स विंडोज का एप्लीकेशन को इंस्टॉलेशन करना चाहते हैं तो ये पॉसिबल होगा, यस ये भी पॉसिबल होगा। इसके लिए आप playonlinux के थ्रू वो भी आप कर पाएंगे। तो देखिए यहाँ पर जो भी फाइल था यहाँ पर ऑटोमेटिकली डाउनलोड हो चुका है, यहाँ पर इंस्टॉलेशन भी हो चुका है।
Office pack totally installation होने के बाद यहाँ पर आपको बहुत सारा फाइल ऑटोमेटिकली डाउनलोडिंग होगा। तो जस्ट यहाँ पर आपको स्टेप बाय स्टेप फॉलो करना पड़ेगा। जो देखिए यहाँ पर आप देख पा रहे हैं, जो देखिए साइड में, जो देखिए बहुत सारा यहाँ पर आइकॉन आ चुका है, जो देखिए Word, Excel, PowerPoint, OneNote and Outlook. जो देखिए यहाँ पर भी आपके सामने एक मैसेज आ चुका है, जो देखिए Microsoft Office 2010 has been install successfully, जो देखिए यहाँ पर सक्सेसफुली हो चुका है। देन उसके बाद आप नेक्स्ट बटन में क्लिक करिए। नेक्स्ट बटन में क्लिक करने के बाद यहाँ पर इसको आप टोटली, आ, नो बटन में क्लिक कर दीजिए। जो देखिए यहाँ पर सक्सेसफुली इंस्टॉल हो चुका है। जो देखिए कोई भी एरर नहीं आया है। ये जो आइकॉन शो करी है, जो देखिए इस आइकॉन के पहले यहाँ पर एक क्रॉस साइन दिखाई दे रही है। इस क्रॉस साइन को पहले आपको यहाँ से रिमूव करना पड़ेगा, नहीं तो ये स्टार्ट नहीं होगा। तो इसके लिए आप जो भी Word, Excel, PowerPoint, OneNote, Outlook जो भी आप यूज कर रहे हैं, तो इसके लिए इसके ऊपर राइट क्लिक करिए। देन उसके बाद अलाउ लॉन्चिंग में क्लिक करिए। सेम टू सेम यहाँ पर अलाउ लॉन्चिंग में क्लिक करिए। नहीं तो आप एक काम कर सकते हैं, इन तीनों चारों जो भी है इसको सिलेक्ट कर लीजिए। देन उसके बाद यहाँ पर अलाउ लॉन्चिंग का भी ऑप्शन होती है, तो फिलहाल यहाँ पर नहीं है। ठीक है, चलिए कोई बात नहीं है। तो आपको एक एक करके अलाउ लॉन्चिंग में क्लिक करना पड़ेगा। जो देखिए यहाँ पर अलाउ लॉन्चिंग हम लोग ने सब कुछ कर लिया है। देन उसके बाद हम लोग ओपन करके देखते हैं, जो देखिए ये सक्सेसफुली ओपन हो पा रही है कि नहीं। तो चलिए, तो इसके लिए मैं वर्ड को ओपन करता हूँ। जस्ट यहाँ पर मैं इसके ऊपर डबल क्लिक करता हूँ। जो देखिए यहाँ पर आपके सामने जो देखिए माइक्रोसॉफ्ट वर्ड 2010 यहाँ पर स्टार्टिंग हो चुका है। देन उसके बाद यहाँ पर आपके सामने जो देखिए एक छोटा सा विंडो ओपन हो चुका है। जो देखिए नेम ऑटोमेटिकली जो भी आपके सिस्टम का नेम है यहाँ पर ऑटोमेटिकली डिटेक्टेड हो जाएगा। इनिशियल में आप कोई भी कुछ लिख, लिख सकते हैं। देन उसके बाद आप ओके बटन में क्लिक कर दीजिए। ओके बटन में क्लिक करने के बाद यहाँ पर फाइनली यहाँ पर आपके सामने माइक्रोसॉफ्ट वर्ड ओपन हो चुका है। जो देखिए देन उसके बाद यहाँ पर प्रोग्राम एरर आ रही है, जस्ट इसको आप क्लोज बटन में क्लिक कर दीजिए। क्लोज बटन में क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप वेट बटन में क्लिक करिए। वेट बटन में क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपके सामने जो देखिए फाइनली वर्ड ओपन हो चुका है, कोई भी एरर नहीं आया है। जो देखिए यहाँ पर आपको थोड़ा सा टाइमिंग लग सकती है, तो यहाँ पर आपको वेट करना पड़ेगा। जो देखिए वाइन इज नॉट रिस्पॉन्डिंग आ रही है, जस्ट यहाँ पर आप वेट करिए और कुछ भी नहीं। उसके बाद यहाँ पर आपके सामने जो देखिए एक न्यू विंडो ओपन हो चुका है, जो देखिए help protect and improve Microsoft Office. जो देखिए यहाँ पर तीनों ऑप्शन शो करी है, जो देखिए use recommended settings, install, update only and don't make changes. जो देखिए आप इन तीनों में कोई भी चूज कर सकते हैं। तो फिलहाल मैं यहाँ पर यूज रिकमेंडेड सेटिंग्स को मैं चूज करता हूँ। देन उसके बाद मैं ओके बटन में क्लिक करता हूँ। जो देखिए यहाँ पर सक्सेसफुली यहाँ पर वर्ड, एक्सेल, पावर पॉइंट सब कुछ ओपन हो चुका है। जो देखिए कोई भी एरर नहीं आया है।
अगर यहाँ पर एरर आ रही है तो मान के चलिए यहाँ पर एक प्रॉब्लम हो चुका है। जो देखिए क्या प्रॉब्लम हुआ है तो मैं थोड़ी देर के बाद मैं आप लोग के लिए शेयर कर रहा हूँ। जो देखिए यहाँ पर मैंने पावर पॉइंट को ओपन किया है, जो देखिए सक्सेसफुली सब कुछ टैब यहाँ पर वर्क करी है। जो देखिए कुछ भी प्रॉब्लम नहीं हुआ है। जैसे हम लोग विंडोज सिस्टम में हम लोग यूज करते हैं, सेम टू सेम यहाँ पर भी आप यूज कर पाएंगे। जो देखिए अगर आपके सामने एरर आ रही है, हैंग हो जा रही है, जो देखिए मान के चलिए कुछ भी ओपन नहीं हो रही है, तो आप एक काम करिए, आप वर्ड को प्रॉपरली वर्ड, एक्सेल, पावर पॉइंट जो भी आप यूज करें उसको आप टोटली क्लोज कर दीजिए। क्लोज करने के बाद आप शो एप्लीकेशन में आइए। शो एप्लीकेशन में आने के बाद आप playonlinux को ऑन करिए। जो देखिए playonlinux के थ्रू ये वर्क करिए। जस्ट यहाँ पर आप कोई भी एक को सिलेक्ट करिए, जो देखिए वर्ड, एक्सेल, पावर पॉइंट जो भी है, तो सिलेक्ट करने के बाद आप कॉन्फ़िगर में क्लिक करिए। कॉन्फ़िगर में क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपके सामने जो देखिए एक न्यू विंडो ओपन हो चुका है। यहाँ पर आप कोई भी छेड़छाड़ मत करिए। अगर आप यहाँ पर छेड़छाड़ कर देंगे तो ये प्रॉपरली वर्क नहीं होगा। तो मैं पहले आप लोग के लिए क्लियर कर देता हूँ। देन उसके बाद यहाँ पर आप देख पा रहे हैं वाइन बोल के यहाँ पर एक टैब है, जस्ट इसके ऊपर आप क्लिक करिए। वाइन बटन में क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपके सामने जो देखिए बहुत सारा यहाँ पर ऑप्शन शो करिए, जैसे हम लोग विंडोज सिस्टम में रहती है। जो देखिए configure Wine, registry editor, Windows reboot, repair virtual disk, command prompt, task manager, kill process, control panel, बहुत सारा ऑप्शन है। जैसे same to same Windows system में रहती है, यहाँ पर भी है। तो यहाँ पर आपको कॉन्फ़िगर वाइन में क्लिक करना पड़ेगा। कॉन्फ़िगर वाइन में क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपके सामने जो देखिए एक न्यू विंडो ओपन हो चुका है। जस्ट यहाँ पर आपको वेट करना पड़ेगा और कुछ भी नहीं। इस विंडो को ओपन होने दीजिए। देन उसके बाद यहाँ पर आपको एक छोटा सा कॉन्फ़िगर को चेंजेस करना पड़ेगा। जो देखिए ये है वाइन कॉन्फ़िगर का ऑल इंफॉर्मेशन। जो देखिए यहाँ पर आपके सामने application, library, graphics, desktop integration, about, audio and drivers का ऑप्शन अवेलेबल है। अगर आप लोग यहाँ से चेंजेस करना चाहते हैं तो चेंजेस भी कर पाएंगे, ये टोटली आपके ऊपर डिपेंडिंग होगा। तो फिलहाल मैं यहाँ पर कोई भी चेंजेस नहीं कर रहा हूँ। अगर एरर आ रही है, हैंग हो जा रही है, तो आप एक काम करिए, जो देखिए विंडोज वर्जन बोल के यहाँ पर एक ऑप्शन है, जो देखिए बाय डिफॉल्ट यहाँ पर विंडोज एक्सपी सिलेक्ट हो जाती है कोई कोई टाइम में। अगर एक्सपी सिलेक्ट है तो यहाँ पर एक्सपी को यहाँ से चेंज करके विंडोज 7 यहाँ पर कर दीजिए। विंडोज 7 करने के बाद अप्लाई बटन पे क्लिक करिए, ओके बटन में क्लिक करिए, इस विंडो को क्लोज कर दीजिए। अगर आप यहाँ से स्टार्ट करना चाहते हैं तो यहाँ से भी आप स्टार्ट कर पाएंगे। तो चलिए मैं एक्सेल को ओपन करके मैं दिखाई देता हूँ। यहाँ पर रन क्लोज का ऑप्शन अवेलेबल है, तो जस्ट मैं रन बटन में क्लिक करता हूँ। रन बटन में क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप देख पाएंगे, जो देखें यहाँ पर एक्सेल स्टार्ट होना हो जाएगा। यहाँ पर आपको थोड़ा सा टाइमिंग लग सकती है, तो यहाँ पर आपको वेट करना पड़ेगा। जो देखिए सक्सेसफुली ओपन हो रही है। फाइनली यहाँ पर आप देख पा रहे हैं जो देखिए यहाँ पर एक्सेल भी यहाँ पर ओपन हो चुका है एंड यहाँ पर सक्सेसफुली वर्क कर रही है। जो देखिए, सो आई होप आप लोग को टोटली समझ में आ चुका होगा जो हम लोग कैसे ubuntu system में Microsoft Office को इंस्टॉलेशन करते हैं। स्टेप बाय स्टेप मैंने मेथड शेयर किया है। जो भी मेथड मैंने शेयर किया है सेम टू सेम मेथड को अगर आप फॉलो करेंगे तो आप इजीली इंस्टॉलेशन कर पाएंगे ubuntu system में। जो देखिए यहाँ पर हम लोग ने जो देखिए 2010 को इंस्टॉलेशन किया है। अगर आप 2013 को इंस्टॉलेशन करना चाहते हैं तो ubuntu system में तो आपके सामने दो तीन प्रॉब्लम आ सकती है, तो मैं आप लोग के लिए पहले क्लियर कर देता हूँ। जो देखिए आपने इंस्टॉलेशन कर लिया है, इंस्टॉलेशन करने के बाद कोई भी वर्ड, एक्सेल, पावर पॉइंट जो भी आप ओपन करना चाहते हैं तो आप डबल क्लिक करिए। डबल क्लिक करने के बाद विंडो टोटली ब्लैक हो जाएगा। तो देखिए ब्लैक होने के बाद आप कुछ भी काम नहीं कर सकते। तो आप एक काम करिए, ये इस साइड से आप इसको क्लोज कर दीजिए, वर्ड, एक्सेल, पावर पॉइंट जो भी आपने ओपन किया है। देन उसके बाद आप playonlinux को ऑन करिए। देन उसके बाद आप यहाँ से कोई भी एक को सिलेक्ट करिए। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आप कॉन्फ़िगर बटन में क्लिक करिए। कॉन्फ़िगर बटन में क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको दो तीन ऑप्शन को चेंजेस करना पड़ेगा, अदरवाइज ये प्रॉपरली वर्क नहीं होगा 2013 में। तो क्या चेंजेस करेंगे, तो इसके लिए आपको पहले वाइन में जाना पड़ेगा। वाइन टैब बटन में जाने के बाद कॉन्फ़िगर वाइन में क्लिक करिए। कॉन्फ़िगर वाइन में क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको जो देखिए एक न्यू विंडो ओपन हो जाएगा। जो देखिए थोड़ा सा आपको टाइमिंग लग सकती है, तो यहाँ पर आपको वेट करना पड़ेगा। तो फाइनली यहाँ पर ओपन हो चुका है। देन उसके बाद यहाँ पर आपको ग्राफिक्स टैब में क्लिक करना पड़ेगा। ग्राफिक्स टैब में क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको जो देखिए फर्स्ट जो ऑप्शन है automatically capture the mouse in the full screen window, just इसको आपको सिलेक्ट चेक मार्क करना पड़ेगा। देन उसके बाद अप्लाई एंड ओके बटन में क्लिक करेंगे तो ये प्रॉपरली वर्क हो जाएगा। अगर नहीं हो रही है फिर भी तो आप एक काम करिए, जो देखिए जनरल टैब में आ जाएगी। जनरल टैब में आने के बाद यहाँ पर आपको वाइन वर्जन दिखाई दे रही है। Wine version by default system है एंड 3.0 है। तो यहाँ पर आपको 2013 के लिए 3.0 यहाँ पर सेट करना पड़ेगा। 3.0 कैसे सेट करेंगे, तो इसके लिए यहाँ पर एक छोटा सा साइन है, जस्ट इसके ऊपर आप क्लिक करिए। देन उसके बाद आप 132 बिट्स इंस्टॉलेशन करना चाहते हैं, नहीं 64 बिट आप देख लीजिए। देन उसी हिसाब से आप यहाँ पर एरो साइन है जो देखिए एरो साइन है, जस्ट यहाँ पर आप देख के इंस्टॉलेशन कर लीजिए। 3.0, 3.0 ही आपको सिलेक्ट करना पड़ेगा, अदरवाइज ये काम नहीं होगा। अगर आप 2013 यूज कर रहे हैं तो, अगर आप 10 नहीं तो 2007, तो आप इजीली कुछ भी प्रॉब्लम नहीं होगा। जैसे जो भी बाय डिफॉल्ट सेटिंग है आप सेम टू सेम ऐसे करके ही आप कोई भी काम कर सकते हैं। इन फ्यूचर अगर आप, अ, वर्ड, एक्सेल, पावर पॉइंट जो भी हम लोग ने इंस्टॉलेशन किया है उसको अनइंस्टॉलेशन करना चाहते हैं तो अनइंस्टॉलेशन के लिए तो आपको एक एक करके अनइंस्टॉलेशन करना पड़ेगा। जस्ट इसके ऊपर आप क्लिक करिए, एक न्यू विंडो ओपन होगा, yes and no, just yes button में क्लिक करेंगे तो Word, PowerPoint, Outlook, Excel, OneNote एक के बाद एक सब कुछ अनइंस्टॉलेशन हो जाएगा। अगर आप सोच रहे होंगे जो बाय डिफॉल्ट जो लिनक्स में लिब्रा ऑफिस होती है, आई थिंक आप लोग ने आ, देखा ही होगा, जो देखिए ये है लिब्रा ऑफिस। अगर आप इसको इंस्टॉलेशन करना चाहते हैं तो कैसे इंस्टॉलेशन करेंगे, चलिए मैं आप लोग के लिए दिखाई देता हूँ। तो शॉर्टकट मेथड है, मैं ज़्यादा डिटेल्स में नहीं जा रहा हूँ। तो इसके लिए इंस्टॉल बटन में क्लिक करिए, इंस्टॉल बटन में क्लिक करिए, पहले आप ubuntu सॉफ्टवेयर को ओपन करिए, देन उसके बाद यहाँ पर इंस्टॉल टैब में आ जाइए, देन उसके बाद यहाँ से अनइंस्टॉल बटन में क्लिक करेंगे तो येस और नो का ऑप्शन आ जाएगा। जस्ट येस बटन में क्लिक करेंगे तो ऑटोमेटिकली वर्ड, एक्सेल, पावर पॉइंट जो भी है लिब्रा ऑफिस का ये अनइंस्टॉलेशन हो जाएगा। सो आई होप आप लोग को टोटली समझ में आ चुका होगा। जो भी मेथड मैंने शेयर किया है सेम टू सेम मेथड को आप फॉलो करिए, आप इजीली ubuntu system में माइक्रोसॉफ्ट वर्ड को इंस्टॉलेशन कर पाएंगे स्टेप बाय स्टेप। इस साइड बार में वर्ड, एक्सेल, पावर पॉइंट को यहाँ पर ऐड करना चाहते हैं तो कैसे ऐड करेंगे, तो चलिए मैं आप लोग के लिए वो भी शेयर कर देता हूँ। तो इसके लिए आप शो एप्लीकेशन में आ जाइए, देन उसके बाद यहाँ पर सर्च का आइकन है, जस्ट यहाँ पर आप टाइप करिए जो देखिए Word, W O R D, Word, Excel, PowerPoint जो भी आप यहाँ पर सेट करना चाहते हैं, तो इसके ऊपर वर्ड के ऊपर आप राइट क्लिक करिए, देन उसके बाद ऐड टू फेवरेट बटन में क्लिक करिए, जो देखिए यहाँ पर ऐड हो चुका है। इसी तरह यहाँ पर आप एक्सेल को भी ऐड कर सकते हैं, ये टोटली आपके ऊपर डिपेंडिंग होगा। वह एक्सेल, पावर पॉइंट, आउटलुक एंड यहाँ पर भी शॉर्टकट का आइकॉन है, आप यहाँ से भी ओपन कर पाएंगे। सो आई होप आप लोग को क्लियर हो चुका होगा। अगर आप लोग ने अभी तक भी networking guruji चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो पहले चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए एंड बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिए। तो इससे क्या होगा, मैं जब भी नया वीडियो दूंगी तो पहले आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। इस वीडियो के नीचे सब्सक्राइब का बटन है, आप जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए। आप लोग वीडियो देख के चले जाते हैं, सब्सक्राइब नहीं करते। सब्सक्राइब करने के लिए आपको कोई भी पैसा वगैरह नहीं लगेगा, ये बिल्कुल फ्री है, आप जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए। सब्सक्राइब करने के बाद आप जरूर बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिए। यहाँ पर आपको बेसिक टू एडवांस लेवल की networking tutorial and interview question answer भी मिल जाएगा। आप लोग लाइक शेयर कमेंट कुछ नहीं करते तो देखिए एक लाइक से बहुत सारा मोटिवेशन मिलती है। सो प्लीज इस वीडियो को देखने के बाद लाइक शेयर एंड कमेंट करना ना भूलिए।
जो देखें कुछ दिन पहले ubuntu के ऊपर मैंने बहुत सारा ट्यूटोरियल मैंने यहाँ पर प्रोवाइड किया है। अगर आप लोग डिटेल्स में देखना चाहते हैं तो आप डायरेक्टली प्लेलिस्ट में आ जाइए। तो यहाँ पर एक प्लेलिस्ट है जो देखिए ubuntu का ए टू जेड यहाँ पर आपको ट्यूटोरियल मिल जाएगा। अगर आप विंडोज 11 का ट्यूटोरियल देखना चाहते हैं तो यहाँ पर भी अवेलेबल है, आप देख सकते हैं। एंड यहाँ पर अदर्स नेटवर्किंग का भी ट्यूटोरियल आपको मिल जाएगा। CCNA, CCNP, Palo Alto, Docker, SQL server, Exchange server, Python network automation, then उसके बाद Microsoft Windows server A to Z tutorial आपको मिल जाएगा। सो प्लीज इस वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलिए। सो दोस्तों आप लोग कौन सा टॉपिक के ऊपर ट्यूटोरियल चाहते हैं वो भी प्लीज कमेंट सेक्शन में जरूर दे दीजिए, तो मैं कोशिश करूंगी आने वाले दिन में उस टॉपिक के ऊपर ट्यूटोरियल देने के लिए। सो दोस्तों आज के लिए इतना ही। So please like, share and subscribe करना ना भूलिए। एंड networking guruji का Facebook page and Twitter page को भी लाइक एंड फॉलो कर लीजिए। तो मैं इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में उसका भी लिंक दे दूंगी। सो दोस्तों आज के लिए इतना ही। Thanks for watching.